दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel all VGFX पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कुछ नई चीजें और नई चीजों के बारे में जानकारियां कि video editing क्या है और इसको हम किस माध्यम से उपयोग में ला सकते हैं। video editing रिकॉर्ड किए गए एक वीडियो में सुधार करने को कहते हैं। दोस्तों आप सिनेमा टीवी में जितने भी वीडियो क्लिप देखते हैं दोस्तों, उन सबको काफी ही ज्यादा एडिट किया जाता है। कोई भी वीडियो बिना एडिटिंग के सिनेमा या टीवी या ऑनलाइन पे पब्लिश नहीं होती है दोस्तों। किसी को कम किसी को ज़्यादा एडिट किया जाता है। जितने भी साइंस फिक्शन मूवी बनते हैं वह पूरी तरह से VFX होते हैं दोस्तों, और वह एडिटिंग पर निर्भर करते हैं।
दोस्तों सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के लिए आपको जरूरी है इन चीज़ों का जान लेना। देखिए, कोई भी हम अगर सॉफ्टवेयर बनाते हैं सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ती है कैबिनेट की, क्योंकि कैबिनेट आपकी होनी बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपकी कैबिनेट नहीं होगी तो उसको आप प्रॉपरली ढंग से ना तो वो अच्छा लगेगा ना रन करेगा। इसके लिए फिर दूसरा प्रोसेस आता है हमारा मदरबोर्ड का। दोस्तों मदरबोर्ड आपका हाई कॉन्फ़िगरेशन में रहे तो बहुत बढ़िया है। उसके बाद आता है आपका इंटेल का प्रोसेसर, यानी कि प्रोसेसर क्या काम करता है आपका, एक स्पीड को मॉडिफाई करता है, यानी कि स्पीड को बढ़ाता है और कम करता है। उसके साथ दोस्तों आजकल क्या हो रहा है कि कुछ नई चीज़ें और ग्राफिक कार्ड आ गए हैं, जिसकी वजह से हम देख सकते हैं कि हार्ड डिस्क हमारी दो दो लगने लग गई है। इसमें आपको कॉन्फ़िगरेशन के लिए क्या ज़रूरी है, एक 1 TB की आप हार्ड डिस्क ले सकते हैं और दूसरा क्या है, आप ग्राफिक कार्ड रख सकते हैं। ये देखिए एक ग्राफिक्स कार्ड है यहाँ पे, GeForce का ये ग्राफिक्स कार्ड है और 1050 Ti का है ये। यहाँ पे आप देख सकते हैं रैम आपकी 8 GB minimum RAM editing के लिए 8 GB होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आप 8 GB RAM नहीं रखेंगे तो आपका सिस्टम बिल्कुल भी नहीं चलेगा, चलेगा भी तो बहुत स्लो चलेगा, आप उस पर HD editing नहीं कर सकते। आजकल क्या हो गया, लोग SSD hard disk लगाते हैं जो कि सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि इसकी स्पीड नॉर्मल स्पीड की तुलना में 10 गुना ज़्यादा होती है दोस्तों। अगर आप 10 गुना ज़्यादा स्पीड बढ़ाना चाहते हैं तो आप किंगस्टन की हार्ड डिस्क लीजिए और उसको यूज कीजिए। एक हार्ड डिस्क में आप अपना डाटा रखिए, एक में SSD बनाइए। ये EDIUS 8 7 पर प्रॉपर वर्क करेगा दोस्तों। इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है सिस्टम की दोस्तों, आपके कि कॉन्फ़िगरेशन इसमें जो दी हुई है नॉर्मली वही कॉन्फ़िगरेशन होती है दोस्तों। ये कॉन्फ़िगरेशन चिपसेट है, आप थोड़ा अलग भी ले सकते हैं इससे i5 में, जो कि मदरबोर्ड काफ़ी पुराना हो गया है, लेकिन अभी भी ये मदरबोर्ड बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है। कोर i5 3470 है प्रोसेसर, H61 है, 8 GB RAM है दोस्तों इसमें, 120 SSD hard disk है, 1 TB hard disk Nvidia की है और DDR5 4 GB graphic card इसमें लगा हुआ है दोस्तों, जो कि आज कल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। उसके बाद आप क्या देखते हैं दोस्तों कि इसके अंदर जो हमने चिपसेट मदरबोर्ड वो लिया हुआ है, इसमें VGA, HDMI, graphics card सारे लगे हुए हैं, जो कि आपको विंडोज़ 10 और trial BlueStacks ready use system पर भी आपके काम करेंगे। विंडोज़ 10 OST system इसमें दिया हुआ है दोस्तों। आप विंडोज़ 8 चलाना चाहते हैं तो विंडोज़ 8 इस पर प्रॉपरली काम करेगा। 9 चलाना चाहते हैं तो आपको i7 generation में इसमें थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। i7 4th generation पर भी आप प्रॉपरली इस पर काम कर पाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको प्रोसेसर अपना बढ़ाना पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों इन चीज़ों के साथ साथ आपको ज़रूरी है कि आप EDIUS कौन सा लें। अगर आप EDIUS 7.2 का डोंगल लेते हैं तो वो उस पर भी आप काम कर सकते हैं, 8 का डोंगल लेते हैं तो उस पर भी काम कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नई चीज़ों के बारे में और नई जानकारियों के बारे में कि कैसे हम video editing करते हैं। तो दोस्तों देखते रहिए और सीखते रहिए हमारे YouTube channel से, और नई नई चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा और सिखाता रहूँगा। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.